Good morning all of you, respected listeners, dear listeners. संविधान के शिल्पकार, कानून के विशेषज्ञ और शिक्षा की ढेरों उपाधियों से अलंकृत बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को सत सत नमन। आज चौदह अप्रैल को भारत में बाबा साहब को श्रद्धांजलि देने के लिए उनके जन्म दिवस को मनाया जाता है। और मैं भारतीय नागरिकों से भी कहूँगा, वो संविधान कानून की पुस्तक है, संविधान का सम्मान करें। जब हमारे यहाँ किसी राज्य के पद पर नियुक्त होने के लिए शपथ ली जाती है तो ये कहा जाता है, भारतीय संविधान में आस्था व्यक्त करता हूँ। इसका मतलब भारत के संविधान जो कानून के तहत जो कहा गया है कि ऐसा किया जाए, ऐसा ना किया जाए, वैसा मैं करूँगा। ये सभी द्वारा किया जाना बनता है जो भारत के इस ज्यूरिडिक्शन या न्यायिक क्षेत्र में रहते हैं, वहाँ तक इसी संविधान की गाइडलाइंस लागू होती है जो बाबा साहब द्वारा गढ़ा गया है, architect by doctor B R Ambedkar. शपथ के समय कहना, बाद में मुकर जाना गद्दारी से अधिक कुछ नहीं है। बहादुर नागरिकों की हर देश को ज़रूरत होती है, हमारे देश को नहीं, अन्य देशों को होती है, कोई नई बात नहीं। कहते राष्ट्रभक्ति से बड़ा कौन, और दिल से आवाज़ आनी चाहिए, आत्मा से आवाज़ आनी चाहिए। मैं सुशासन की तरफ बढ़ूँगा। सुशासन की बातें हमारे यहाँ की जा रही हैं, शासन द्वारा भी और नागरिकों द्वारा भी। अभी राजस्थान में जो करौली हिंसा का मामला मैंने देखा, वहाँ के सत्ताधारी दल पर किसी विशेष का पक्ष लेने का, विरोधी दल द्वारा एक अन्य समुदाय का पक्ष लेने का, ये ठीक नहीं है। दो पार्टियों पर यह लगा कि वो दो संप्रदायों की पैरवी कर रही हैं, ऐसा नहीं है, होना नहीं चाहिए। साफ साफ अपराधियों को जो है, किसी ने कहा था मानव को नहीं दानव को मारेंगे। स्कूली परिवेश में मैं कहता हूँ कि दंड बच्चों को ना दिया जाए, परंतु बदमाशों को दंड दिया जाए।
विश्वविद्यालय की शिक्षा हो, बदतमीज जो वहाँ की बहन बेटियों को सुरक्षित रूप से पढ़ने का वातावरण तैयार नहीं करते, इस तरह का उद्दंड वहाँ घुसा हुआ तो छात्र न कहा जाए, उसको उद्दंड करके बाहर कर दिया जाए। वो बात करौली हिंसा पर भी लागू होती है। अशोक गहलोत बड़ा अनुभवी राजनेता, चालीस साल का तजुर्बा है उसके पास, और गृह मंत्री के रूप में भी अपना मंत्रालय अपने पास रखा गृह मंत्री सामने आना चाहिए। मैं बेअंत सिंह जी के लिए बताना चाहता हूँ, वो कांग्रेस के ही मुख्यमंत्री थे। मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ कोई हर दल के अंदर एक से एक अच्छे लोगों का अनुसरण किया जाना चाहिए, वो किसी भी दल से संबंधित हो। और के पी एस गिल जो I P S lobby Bharat की, मैं उसको बताना चाहता हूँ कि आप गिरे चरित्र के लोगों की न सुने, वीरों की सुने। गांधी जी कहते थे अच्छा देखो, अच्छा सुनो, अच्छा करो, अच्छा बोलो, वो बुरा शब्द हटा दो सारा, बुरा मत देखो, मत सुनो। क्यों सुनते हो अगर अमुक आईपीएस भगोड़ा हो गया, अमुक आईपीएस को जमानत नहीं मिली रिश्वत कांड में, अमुक आईपीएस के संगीन अपराधी संबंध थे, ये नहीं। आईपीएस केपीएस गिल को सुने, पंजाब की धधकती उग्रवाद की जो लहर थी उसको शांत कर दिया केपीएस गिल ने अपनी दिलेरी से, अपनी बहादुर पुलिस की दिलेरी से और अपने प्रबंधन से। करौली में आईपीएस ऐसा पहुँचे केपीएस गिल जैसा, और जो जिन लोगों ने जिन नागरिकों का उत्पीड़न किया है, जो वो उनको नागरिक, सामने वाले पक्ष को नागरिक नहीं बदमाश से एड्रेस किया जाए, ये कानून की भाषा है। जिन्होंने वहाँ के लोगों को उत्पीड़ित किया, तो मैं ये गहलोत से भी कहना चाहूँगा कि ये ठप्पा ना लगे कि भाई वो उत्पीड़क दूसरे समुदाय के उनकी पैरवी कर रहा है। अगर गहलोत एक प्रतिशत भी इस तरह संलिप्तता अगर पाई जाती है कि वो अपराधी उनकी पैरवी कर रहा है, वो किसी उस पार्टी के समर्थक वोट बैंक है, ये बात नहीं आनी चाहिए सामने। Joint venture to crush the गुंडागर्दी, या मैं कहूँ इन नॉन वायलेंस, गांधी जी को भी, अंबेडकर साहब को भी श्रद्धांजलि देना होगा, और कांग्रेस से भी कहूँगा मैं कि करौली के मामले में साथ बैठकर चर्चा करें। वहाँ के प्रमुख दल जो हैं, दूसरे दल भी अगर वहाँ जाना चाहते हैं तो जाएं, और जिन लोगों को परेशानी हुई है, जिनका उत्पीड़न हुआ, उन लोगों को न्याय न्याय नहीं, उनको काफ़ी राहत भी दी जाए, उनको काफ़ी जो है ना सब्सिडाइज किया गवर्नमेंट की तरफ से किया जाए, ग्रांट्स दी जाए, रिहेबिलिटेट किया जाए उनको। तो एक अच्छा उदाहरण पेश किया जाए। ये नहीं है कि उनको मामले संप्रदायों को बांट कर भाई एक पार्टी उसकी पैरवी कर रही है, दूसरी पार्टी उसकी कर रही है, ये नहीं है।
बदमाश को सिर्फ बदमाश कहा जाए, वो मैंने पहले कहा था कि उसको किसी धर्म की उसमें न तोला जाए। बदमाश कोई भी है, बदमाश पंजाब में वो कौन लोग थे उनको उन्होंने कभी सिख नहीं कहा, बदमाशों को बदमाश माना के पी एस गिल ने और गोली से भूना। ऐसे हमारी भी संस्कृति आनी चाहिए। जो पुलिस पूरी ताबड़तोड़ गोलियां चलाते थे, आत्मरक्षा सिपाही डरते थे भाई हत्याएं करते, परंतु के पी एस गिल ने कहा आप आत्मरक्षा भारत का कानून आपको अधिकार देता है कि आप पर गोली चलाए तो आप भी दाग दें। और वहाँ के मुख्यमंत्री मोदी ने भी साथ दिया पुलिस का। तो पुलिस का मनोबल ऊंचा किया जाए और जो अपराधी है उनको तुरंत गिरफ्तार करके सलाखों के पीछे नहीं, उन पर और भी शक्ति से कुचला जाए ताकि इस तरह की घटनाएं आगे न हो। बार बार पूरे राज्य में जो धारा एक सौ चौवालीस लगाने का प्रयास हो रहा है राजस्थान में कि हर जगह रामनवमी मत बनाओ, ये, ये कोई तरीका नहीं है बाबू। लोगों के जीवन और खुशी को जो है ना कैद कर देना कोई वो नहीं है। आप करौली का मामला उसको डील कीजिए, वहाँ बदमाशों को सड़क पर लाए, पब्लिक को दे दी भाई ये पकड़ लिए, अब हमने न्यायालय को सौंप दिया, अगला काम न्यायालय का, हमारा इतना काम था, इससे आगे हमारा अधिकार ही नहीं, हम क्या करें। ये भी खास बात है, फास्ट ट्रैक कोर्ट बैठाए। मैं माननीय अदालत से भी याचना करूँगा कि ये मामला उनको दिया जाए और समाज में शांति और बहाली। और सबसे बड़े प्रदेश में बार बार जो धारा एक सौ चौवालीस जो ये इम्पोज कर रहे हैं वो भी अच्छा नहीं है, ये भी भारतीय संविधान के के अनुकूल नहीं है। करौली को डील करें और डॉक्टर साहब को तभी श्रद्धांजलि हुई, तभी उनकी आत्मा को शांति मिलेगी कि हाँ भाई मेरे देश में जो मैं हमने जो संविधान गढ़ा था उसकी पालना की जा रही है। तो सिर्फ अगले साल के विधानसभा चुनाव के दृष्टिगत इसे ना कहा जाए दलों द्वारा, जनता की सुरक्षा को सर्वोपरि प्राथमिकता दी जाए, चाहे वहाँ वोट का नफ़ा होता है चाहे नुकसान होता है। धन्यवाद।